साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर अभी हम लोगों के indian polity में पंचायती राज इससे रिलेटेड टॉप फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, NTPC, group D, SSC और दिल्ली पुलिस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान किया गया है? तो देखिए भारतीय संविधान के भाग नाइन में जो है ये पंचायती राज से संबंधित प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसके अलावा भारतीय संविधान के भाग टू में ये नागरिकता से संबंधित प्रावधान किया गया है, ठीक है। भाग दस में ये अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान किया गया है और भारतीय संविधान के भाग ग्यारह में ये संघ और राज्य क्षेत्र के बीच संबंध का प्रावधान किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है? तो देखिए भारतीय संविधान के भाग नाइन क में जो है ये नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है? तो देखिए भारतीय संविधान के भाग चार में जो है ये ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद चालीस जो है ये राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है, ठीक है। इसके अलावा अनुच्छेद छियालीस जो है ये एस सी एस टी और दुर्लभ दुर्बल लोगों के लिए ये शिक्षा का इसमें प्रावधान किया गया है, ठीक है। अनुच्छेद अड़तालीस में ये कृषि और पशुपालन की व्यवस्था की गई है और अनुच्छेद उन्नीस में ये प्रेस की स्वतंत्रता दिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है? तो देखिए भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में ये पंचायतों का कार्यक्रम जो है सम्मिलित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंचायती राज प्रणाली निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो देखिए पंचायती राज प्रणाली जो है ये सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, पंचायती राज निम्नलिखित में से क्या प्रदान करता है? तो देखिए पंचायती राज जो है ये स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रशासन जो है ये प्रदान करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य निम्नलिखित में से कौन सा है? तो देखिए पंचायती राज का जो प्रधान लक्ष्य है वो है ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण जो है ये पंचायती राज का जो है प्रधान लक्ष्य है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए पंचायती राज का जो मुख्य उद्देश्य है वो है जनता को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना जो है ये पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है। तो देखिए तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है ये पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो देखिए भारत में ये नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत जो है ये पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो देखिए ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा जो है ये प्रदान किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? तो देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में ये ग्यारहवीं अनुसूची जो है जोड़ी गई थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए हैं? तो देखिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को ये उनतीस कार्य जो है सौंपे गए हैं। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं? तो देखिए महिलाओं के लिए ये एक तिहाई सीटें जो है आरक्षित की गई है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषता नहीं है। तो देखिए यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। महिलाओं के लिए दो तिहाई आरक्षण जो है ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषता नहीं है। ठीक है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें जो है आरक्षित, मतलब आरक्षण का प्रावधान किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के किस तरह के चुनाव का प्रावधान किया गया है? तो देखिए ये प्रत्यक्ष और गुप्त मतदान का प्रावधान किया गया है। ठीक है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरह का चुनाव का प्रावधान किया गया है? तो ये प्र, प्रत्यक्ष और गुप्त मतदान का प्रावधान किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, पंचायत के विघटन के उपरांत निम्नलिखित में से कौन से समय अवधि नए चुनाव कराने हेतु सत्य है? तो देखिए नए चुनाव कराने हेतु ये छः माह के अंदर जो है सत्य है, ठीक है। पंचायत के विघटन के उपरांत कौन सी समय अवधि नए चुनाव कराने हेतु सत्य है? तो ये छः माह के अंदर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है। तो देखिए पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए ये राज्य निर्वाचन आयोग जो है उत्तरदायी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष रखा गया है? तो देखिए पंचायती राज संस्था का जो कार्यकाल रखा गया है तो ये पाँच वर्ष का रखा गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारत के पंचायती राज के प्रबल समर्थक निम्नलिखित में से कौन थे? तो देखिए भारत, तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त में सभी, यानी महात्मा गांधी जी, सिद्धराज ठड्डा और राजीव गांधी, यानी ये तीनों जो थे ये भारत के पंचायती राज के प्रबल समर्थक थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, पंचायती राज संस्था में महिलाओं तथा दुर्बल वर्गों के अधिक प्रतिनिधित्व के समर्थक निम्नलिखित में से कौन थे? तो देखिए पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं तथा दुर्बल वर्ग के अधिक प्रतिनिधित्व के समर्थक जो थे वो थे राजीव गांधी थे, ठीक है। डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत के महिला भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है। तो देखिए भारत में महिलाओं के लिए जो स्थान आरक्षित है तो ये पंचायती राज संस्थाओं में आरक्षित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ था? तो देखिए भारत में जो पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ था तो ये 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो देखिए पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय जो है ये राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, भारत में पंचायती राज का प्रारंभ किस वर्ष किया गया था? तो देखिए भारत में जो पंचायती राज का प्रारंभ किया गया था तो ये उन्नीस सौ उनसठ में किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, भारत में सबसे पहले राजस्थान में पंचायती राज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए भारत में सबसे पहले राजस्थान में पंचायती राज की जो स्थापना हुई थी तो ये उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और राजस्थान के नागौर जिले में हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, स्थानीय ग्रामीण शासन के रूप में पंचायती राज प्रणाली सर्वप्रथम क्रमानुसार अपनाई गई थी। तो देखिए पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान में अपनाई गई, उसके बाद आंध्र प्रदेश में अपनाई गई थी, ठीक है। डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत में पंचायती राज का शुभारंभ निम्नलिखित में से कहाँ पर किया गया था? तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं कि सबसे पहले दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत में पंचायती राज जो है ये राजस्थान के नागौर जिले में मतलब इसका शुभारंभ किया गया था, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, भारत के ग्रामीण क्षेत्र के सामाजिक एवं सांस्कृतिक उत्थान के लिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? तो देखिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो प्रारंभ किया गया था तो ये दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, भारत सरकार द्वारा सामुदायिक विकास योजना की शुरुआत दो अक्टूबर कब की गई थी? तो दो अक्टूबर ये उन्नीस सौ बावन को की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की असफलता का कारण निम्नलिखित में से क्या था? तो देखिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम की जो असफलता का कारण था वो था अशिक्षा, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, पंचायती राज की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रतिवेदन कौन सा है? तो देखिए पंचायती राज की दृष्टि से महत्वपूर्ण जो प्रतिवेदन है वो है बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव किसने दिया था? तो देखिए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव जो है ये बलवंत राय मेहता के द्वारा दिया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना प्रस्तुत करने वाली समिति कौन सी है? तो देखिए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना प्रस्तुत करने वाली जो समिति है वो है बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति द्वारा किया गया था? तो देखिए ये किया गया था बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा, ठीक है। भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के द्वारा किया गया था? तो ये बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, जिस समिति में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की थी उसका सभापति कौन था? तो देखिए उसके जो सभापति थे वो थे बलवंत राय मेहता, ठीक है, सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है सत्य नहीं है? तो देखिए यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन दिया गया है ये कथन जो है गलत है, क्योंकि तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ था, तो ये कथन जो है गलत है, क्योंकि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था ये कब प्रभावी हुआ था? तो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तर पर करने का सुझाव दिया गया था? तो ये तीन स्तर पर करने का सुझाव दिया गया था, ठीक है। बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तर पर करने का सुझाव दिया गया था? तो ये तीन स्तर पर करने का सुझाव दिया गया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, बलवंत राय मेहता समिति ने किसको अधिक शक्तिशाली बनाने का सुझाव दिया था? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.